जय Bageshwar Dham Sarkar, जय बालाजी सरकार। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 20 जनवरी 2023 को मासिक शिवरात्रि है और दोस्तों, ये साल की पहली मासिक शिवरात्रि है, इसलिए यह शिवरात्रि बहुत ही ज़्यादा खास है। तो दोस्तों, इस मासिक शिवरात्रि को किए जाने वाले हम आपको कुछ विशेष उपाय बताने जा रहे हैं जो कि आप अपनी इच्छा अनुसार कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहला जो उपाय हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं, उस उपाय को अगर आप लोग हर महीने की मासिक शिवरात्रि को नियम के साथ करते हैं तो इस पूरे साल में कभी भी आपके जीवन में आपके ऊपर कोई दुख समस्या नहीं आएगा। हमेशा भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद हमेशा आपके ऊपर रहेगा, ठीक है। तो शिवरात्रि का दिन ही भगवान भोलेनाथ का होता है, तो इस दिन को जो है बहुत ही महत्व यहाँ पर दिया गया है। दोस्तों, आपको करना क्या है इस दिन, इस दिन आप लोगों को शाम के समय प्रदोष काल में तीन दीपक तैयार करने हैं। आटे के भी हो सकते हैं, मिट्टी के भी हो सकते हैं, ठीक है। तो तीन दीपक ले लो, तीन दीपक के अंदर गोल बाती रख लो, गोल बाती रखने के बाद उनमें घी डाल लो, ठीक है। इस प्रकार से ये तीन दीपक आपको तैयार करने हैं और तीन दीपकों को तीन अलग अलग जगहों पर मासिक शिवरात्रि के दिन शाम के समय प्रदोष काल में लगाकर आना है। सबसे पहली जो जगह है वो है शिव जी का मंदिर। सबसे पहला दीपक आपको लेकर जाना है शिव जी के मंदिर में। शिव जी के मंदिर में जाकर वह दीपक आपको जला देना है भगवान शिव जी के नाम का स्मरण करते हुए, ठीक है। दूसरा दीपक आपको कहाँ पर लेकर जाना है वो भी आप लोग यहाँ पर ध्यान से सुन लीजिए। दोस्तों, दूसरा बेलपत्र मतलब दूसरा जो दीपक है वो आपको बेलपत्री के वृक्ष के नीचे लेकर जाना है, ठीक है, शाम के समय ही, और वहाँ पर जाकर ये दूसरा दीपक जला देना है। अब जो तीसरा दीपक लेकर आप लोग जाओगे वो लेकर जाओगे आप लोग आंवले के वृक्ष के नीचे। तो तीसरा दीपक आपको आंवले के वृक्ष के नीचे लगा देना है और वहाँ पर झोली फैलाकर आपके मन में कोई बात हो, कोई ऐसी मतलब दुख और समस्या जो कि आप भगवान शिव जी से बोलना चाहते हो, मनोकामना हो, तो वो बोल सकते हैं, ठीक है। अन्यथा आप बस दीपक लगाकर आ जाइए, भगवान शिव आपको बिना मांगे ही बहुत कुछ प्रदान यहाँ पर कर देंगे। उसके बाद दोस्तों अगले उपाय की अगर हम लोग बात करें तो वो ये है कि अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना है तो इस मासिक शिवरात्रि के दिन आप प्रातःकाल सुबह सुबह एक लोटा जल अपने साथ भरकर ले जाइए। साथ ही में दोस्तों दो चीज़ें अपने साथ रख लीजिए। सबसे पहली चीज़ है एक काली मिर्ची और सात काली तिल के दाने। माघ का महीना चल रहा है तो माघ के महीने में काली तिल का विशेष महत्व होता है, तो ये उपाय आप लोगों के लिए बहुत यहाँ पर फलदायी हो सकता है। तो आपको करना क्या है कि एक काली मिर्ची और सात काली तिल के दाने प्रातःकाल सुबह सुबह अपने साथ लेकर जाना है शिव जी के मंदिर में। शिव जी की पूजन आराधना करना है, शिव जी पर एक लोटा जल चढ़ाना है। जैसे आप पूजन करते हैं वैसा कर लीजिए। पूजन करने के बाद अपने सीधे हाथ की हथेली में एक काली मिर्ची और सात काली तिल के दानों को रख लीजिए और भगवान शिव जी के नाम का स्मरण करते हुए इस एक काली तिल और मतलब इस एक काली मिर्ची और सात काली तिल के दानों को शिव जी के शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर दीजिए। समर्पित करने के बाद भगवान शिव जी के पास में बैठकर नाम जाप कर अपनी मनोकामना भगवान शिव जी से बोल सकते हैं। एक महीने के अंदर आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी अगर आपने इस उपाय को पूरे मन और पूरे विश्वास से किया होगा तो। दोस्तों उसके बाद में अगला जो हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं वो ये है कि अगर आप लोग मासिक शिवरात्रि के दिन शाम के समय प्रदोष काल में अगर सफ़ेद फूलों की पंखुड़ियों से शिव जी का श्रृंगार कर देते हैं तो भगवान शिव जी आपको बिना मांगे इतना कुछ देते हैं जितने की आपने कल्पना भी नहीं करी होती है, ठीक है। पर सफ़ेद फूलों की पंखुड़ियाँ ही जो है आपको इस उपाय में उपयोग करनी है। पर और मासिक शिवरात्रि के दिन जो है प्रदोष काल में शाम के समय आपको सफ़ेद फूलों की पंखुड़ियों से जो है श्रृंगार पूरे का मतलब भगवान शिव जी का कर देना है और निश्चित ही भगवान शिव जी आपको बहुत प्रसन्न होंगे आपसे और आपको बहुत बड़ा आशीर्वाद देंगे। तो दोस्तों श्रृंगार करने के बाद आप भगवान शिव जी की शिवलिंग के जो है सामने जो मतलब द्वार होगा, मुख्य द्वार होगा, मेन गेट होगा भगवान शिव जी का, चौखट पर जाकर बैठ जाना है और बैठकर जो है भगवान शिव जी के नाम का जाप करना है और भगवान शिव जी के दर्शन कर कर जो है अपने घर वापस आ जाना है। भगवान शिव जी आपसे बहुत प्रसन्न होंगे इस उपाय को करने से।
उसके बाद दोस्तों मासिक शिवरात्रि को किए जाने वाले अब हम आपको एक ऐसा विशेष उपाय बताने जा रहे हैं जिस उपाय को करने से अगर आपका कोई प्लॉट है, कोई ज़मीन है जो कि नहीं बिक रही है, आप बहुत लंबे समय से किसी ज़मीन को बेचने की कोशिश कर रहे हैं, कोई खेत को बेचने की कोशिश कर रहे हैं, कोई प्लॉट को बेचने की कोशिश कर रहे हैं पर नहीं वो बिक रहा है, तो आपको करना क्या है दोस्तों, एक छोटा सा उपाय है मासिक शिवरात्रि के दिन करने से आपका वह प्लॉट ज़मीन बिक जाएगी। तो करना क्या है दोस्तों, इस उपाय में सबसे पहले आपको पाँच हल्दी की गठान लेनी है। कितनी? पाँच हल्दी की गठान, पाँच बेलपत्री लेनी है, है ना, पाँच बेलपत्री। उसके बाद दोस्तों पाँच आपको लेने हैं धतूरे, है ना। तो इन तीनों ही चीज़ों को पाँच बेलपत्री, पाँच धतूरा और पाँच हल्दी की गठान लेकर जो है आपको शिव जी के मंदिर प्रातःकाल शिवरात्रि के दिन सुबह सुबह जाना है। शिव जी के ऊपर से आपको जो है इक्कीस बार इन तीनों ही चीज़ों को एक साथ रखकर घुमाना है। कितनी बार? इक्कीस बार इन तीनों ही चीज़ों को एक साथ रखकर घुमाना है। घुमाने के बाद दोस्तों इन तीनों ही चीज़ों को लेकर उस जगह पर आ जाना है जिस जगह को आप बेचना चाहते हैं, जिस ज़मीन प्लॉट को आप बेचना चाहते हैं, ठीक है। वहाँ पर कोई भी किसी भी जगह पर उस अपनी ज़मीन पर जो है गड्ढा कीजिए जिस ज़मीन को आप बेचना चाहते हैं, और ज़मीन पर गड्ढा करने के बाद इन तीनों ही चीज़ों को एक साथ गाड़ दीजिए, ठीक है। गाड़ने के बाद वहाँ पर भगवान शिव जी से विनती कर लीजिए कि भगवान शिव हमारी ये जो जगह है ये बिक जाए आपके आशीर्वाद से, है ना। निश्चित ही आपकी जो ज़मीन है वो बहुत जल्दी तीन से चार महीने के अंदर जो है यहाँ पर बिक जाएगी। तो ज़रूर करके देखिए, बहुत ही यहाँ पर विशेष उपाय है। तो दोस्तों उसके बाद में एक छोटा सा विशेष उपाय और बताएंगे, जिनको भी जो है सफ़ेद दाग की समस्या है, सफ़ेद दाग उनके शरीर पर चट्टे हो जाते हैं, तो उनको करना क्या है, मासिक शिवरात्रि के दिन जो है गोबरी लेना है। मतलब गाय ने जो गोबर गोबर कर दिया हो, उस गोबर को किसी ने थोपा ना हो, वो ऐसा पड़ा पड़ा ही सूख गया हो, उस गोबर को लेकर आना है, उसको जलाना है, उसकी भस्म बनाना है। भस्म बनाने के बाद उसको सफ़ेद कपड़े में मतलब रख लेना है। रखने के बाद दोस्तों मासिक शिवरात्रि की रात्रि को बारह बजे शिव जी के मंदिर जाकर उस भस्म को चढ़ा देना है। चढ़ाने के बाद वापस से उस भस्म को उठाकर लाना है। उठाकर लाने के बाद अपने घर लाना है और रात्रि को बारह बजे इस भस्म को चढ़ाकर वापस लाकर जो है आधी भस्म को जो है अपने जल में डालकर नहाने की बाल्टी में डालकर उसी रात में स्नान कर लेना है और बची हुई भस्म को जो है दूसरे दिन बाल्टी में डालकर जो है स्नान कर लेना है। दो बार स्नान आप लोगों को इस भस्म, तो दो बार आप लोगों को इस तरह से जो है इस भस्म से स्नान कर लेना है और आपके शरीर पर जितने भी चट्टे होंगे वो चट्टे जो है बहुत जल्दी दूर हो जाएंगे और आपको जो है सफ़ेद दाग से जो है छुटकारा मिल जाएगा। तो ये बहुत ही विशेष उपाय करके ज़रूर देखिए। आपको इन सभी उपायों को करने में कोई भी समस्या आती है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और आप अपनी इच्छा अनुसार इन उपाय को कर सकते हैं, ठीक है। तो जय Bageshwar Dham Sarkar, जय बालेश्वर सरकार, जय bageshwar महादेव।